हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आपको सिखाऊंगी टेन ऐसे वर्ड्स, वो भी बहुत कम टाइम में, जिसे बोलकर आप नेटिव लगेंगे और आप अच्छी रैपो अर्न करेंगे। Let's start. First word excited है। एक्साइटेड आप यूज़ नहीं करेंगे, एक्साइटेड की जगह हम यूज़ कर सकते हैं agog. Agog is a good word. I am very agog to hear the news of your arrival, कि मैं बहुत खुश हूँ तुम्हारे आने की खबर सुनकर। ये आप यूज़ करें किसी इंटरव्यू में, किसी ऐसे में या किसी के सामने, तो अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। Next word is unhappy feelings about future. ये गलत है। अगर मैं कहूँ कि मुझे अपने फ्यूचर में कुछ गलत होने वाला है, अनहैप्पी फीलिंग्स आ रही हैं, तो उसके लिए स्पेशल वर्ड है that is apprehensive. Apprehensive use करेंगे आप। I am feeling apprehensive about going outside in the darkness, कि अंधेरे में बाहर जाते वक्त मुझे गलत फीलिंग्स आ रही हैं कि मेरे साथ कुछ गलत हो सकता है। Next word is a person who abandons long held religion. एक इंसान है, उसने पूरी ज़िंदगी क्रिश्चियनिटी को फॉलो किया है और अब वो मुसलमान हो रहा है, तो इट मीन्स वो अपने रिलीजन से मुर्तद हो गया है। उर्दू में आपने लफ्ज़ सुना होगा कि फ़लाँ बंदा मुर्तद हो गया, तो उसके लिए वर्ड हम यूज़ करते हैं अपोस्टेट, कि वो इंसान क्या हो गया, apostate. Ahmad became apostate after his wife died of cancer, कि अहमद क्या हो गया, मुर्तद हो गया, उसने वो रिलीजन छोड़ दिया, उसका खुदा पर से यकीन उठ गया जब उसकी बीवी कैंसर से मर गई। Next word is self confidence होना, कि भाई मैं तो ये काम कर लूँगा, मुझे अपने आप पे फुल एतमाद है, तो इसके लिए स्पेशल वर्ड है एप्लॉम्ब। एप्लॉम्ब यूज़ करेंगे आप इसके लिए। I got first position in matric with aplomb, कि मुझे अपने आप पे भरोसा था तो मैंने फर्स्ट पोजीशन मैट्रिक में हासिल की। Next word is depression, agony या पेन। इसके लिए आप यूज़ करेंगे anguish. Amna shut her eyes in anguish. Noun हम यूज एज ए नाउन इसको यूज़ कर सकते हैं कि बहुत ज़्यादा सैड हो जाना, पेनफुल सैडनेस और डिप्रेशन। अगर हम इसे वर्ब के तौर पर यूज़ करें तो हम कह सकते हैं I spent previous two weeks anguishing about whether I had made the decision right, कि मैं पिछले दो वीक से इसी डिप्रेशन में हूँ, परेशान हूँ, इसी पेन में हूँ कि जो मैंने डिसीजन लिया है वो ठीक है या नहीं।
Next word is end a debt over a period, कि आपने किसी आपने कर्जा लिया हुआ है तो उसको आप अदा करें थोड़े थोड़े पैसे करके, मतलब एक साथ पे कर्जे को अदा करना, तो दैट इज़ अमोर्टाइज। अमोर्टाइज हम इसके लिए स्पेशल वर्ड यूज़ करते हैं। Halima wasn't able to amortize her house loan due to house expenses, कि घर का कर्जा उसने चुकाना था हलीमा ने, लेकिन वो उसे चुका ना सकी क्योंकि उसके घर के एक्सपेंसेस काफ़ी ज़्यादा थे। Next word is using right and left hand equally well. कुछ लोग होते हैं राइट हैंड से भी काम कर लेते हैं, लेफ्ट हैंड से भी काम कर लेते हैं, तो ऐसे लोगों को हम बोलते हैं ambidextrous. Ambidextrous, Ali is naturally ambidextrous, मतलब वो दोनों हाथों से नेचुरली इक्वली काम कर सकता है, लिख सकता है या कोई भी काम कर सकता है। Eighth one is reserved and not friendly. ये इसके लिए स्पेशल वर्ड, जो लोग होते हैं बिल्कुल रिजर्व्ड रहते हैं, अपने आप में रहते हैं, किसी के साथ जल्दी घुलते मिलते नहीं हैं, तो उनको हम कहते हैं aloof. I used to be aloof because I didn't want people becoming too familiar, कि मैं अपने आप में ही रही, मैं रिजर्व्ड रही, मैं फ्रेंडली ना हुई क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि लोगों के साथ मैं मिलूं जुलूं। Sorry. Next word is hostile, unsympathetic, जिससे के दिल में आप लिए के लिए कोई फीलिंग्स ना हो तो उसे हम करेंगे alienate. The hostel life alienated him from his family, कि वो हॉस्टल में रहता रहा और वो अपनी फैमिली के बारे में अनसिम्पैथेटिक हो गया, हॉस्टाइल हो गया, उसे कोई भी सिंपथी या हमदर्दी ना रही अपने घर वालों से, तो इसके लिए हम अलाइनेट यूज़ करते हैं। The last word is partially enclosed place. ये नाउन है, जिस तरह हमारे घरों पे जिसे हम निश भी बोलते हैं, तो उसके उसे क्या कहते हैं special word, alcove. My room has an alcove. ठीक हो गया। ये थे हमारे आज के टेन वर्ड्स। इसको आप अपनी लाइफ में यूज़ करें, दोस्तों के सामने बोलें और न्यू न्यू वर्ड्स यूज़ करें, ताकि क्योंकि कंपटीशन ऑलरेडी बहुत बढ़ चुका है और आप अच्छी अच्छी वोकैब यूज़ किया करें। जहां आप इतना टाइम वेस्ट करते हैं वहां five minutes to ten minutes रोज़ वोकेबलरी को भी दिया करें। ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मैं आपको अच्छी अच्छी चीज़ें शेयर करती रहूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।